Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं पंद्रह ऐसे फूलों के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्हें आप बारिश के मौसम में लगा देंगे तो बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे और फूल भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। बिना किसी देरी के मैं जल्दी जल्दी से इनके बारे में बता देती हूँ। नंबर वन पर है पर्सलेन। बारिश जितनी ज़्यादा पड़ेगी इसके ऊपर उतनी ही ज़्यादा इसमें फूल आएंगे और बहुत तेज़ी से बारिश में ये ग्रो होता है। छोटी सी छोटी कटिंग से ये आसानी से चल जाता है। परमानेंट प्लांट है। सर्दियों के मौसम में ये डोरमेंसी में चला जाता है, लेकिन जनवरी फरवरी आते ही इसमें ग्रोथ देखने को मिल जाती है और फिर मार्च अप्रैल से ये
इतनी ही तेज़ी से फूल देने लगता है। और इसकी कटिंग फ्रेंड्स ऐसी होती है कि आप इसकी कटिंग किसी भी मौसम में कभी भी लगा सकते हैं, इसकी कटिंग कभी ख़राब नहीं होती। नंबर दो पर है विनका। ये बारिश के मौसम में बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। इस मौसम में आप इसे बीज द्वारा लगा सकते हैं, कटिंग द्वारा लगा सकते हैं। इसमें ज़्यादा फूल देखने हैं तो खुली बारिश में रखिए, लेकिन इसका ड्रेनेज होल अच्छा होना चाहिए जिससे इससे पानी बराबर निकलता रहे। और इसमें आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे।
इसे बीज से आप कभी भी लगा सकते हैं और अक्टूबर के महीने में आपको नर्सरी में इसकी छोटी छोटी पौध मिल जाएगी। विनका में फ्रेंड्स यानी सदाबहार में मेरे पास लगभग आठ से नौ कलर हैं, तो ये सभी मेरे पास अभी खिल रहे हैं। अक्सर मेरे वीडियो में आप देखते ही रहते होंगे, नहीं तो फेसबुक पेज पर आपको मैं इनकी फ़ोटोज़ मिल जाएंगी जो मैं आपसे अक्सर शेयर करती रहती हूँ।
और आप
आपके पास सदाबहार के कौन कौन से कलर हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट प्लांट है बारिश के मौसम में लगाया जाने वाला मॉर्निंग ग्लोरी। सुबह के वक्त ये फूल खिलता है और बहुत सुंदर लगता है। बेलनुमा पौधा होता है, इसे बीज और कटिंग दोनों से लगाया जाता है। इसी समय इसके बीज लगा दीजिए, बहुत तेज़ी से छलेंगे और फूल भी आपको मुश्किल से पंद्रह या बीस दिन में देखने को मिल जाएगा। अगला पौधा है बॉगनविलिया। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। इसे बारिश के मौसम में आसानी से ग्रो किया जा सकता है। इसकी कटिंग आप ले आइए और लगा दीजिए, ऐसे ही बहुत तेज़ी से ग्रो कर जाएगी और बारिश के मौसम में ये तेज़ी से खिलने लगती है। वैसे तो ये परमानेंट प्लांट है, हमेशा इसमें फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी, चाहे सर्दी हो गर्मी हो। जब बहुत ज़्यादा तेज़ सर्दी पड़ती है तब आपको इसमें फूल देखने को नहीं मिलेंगे। अगर इसमें आपको अच्छे से फ्लावरिंग चाहिए तो डीएपी का इस्तेमाल ज़रूर करें, कम पानी दें और अच्छी सी जहाँ पर धूप आती है वहाँ पर रखें। इसमें बहुत सारे कलर आपको मिल जाएंगे। नर्सरी में ये पौधा आपको दो से ढाई सौ रुपये के बीच का मिलेगा, लेकिन अभी इसे आप कटिंग से लगा लीजिए, बहुत तेज़ी से ग्रो कर जाएगा और फूल भी देने लगेगा।
ये
सभी कटिंग मैंने रोड साइड से लेकर ही लगाई हैं। इसे मैं कहीं गई थी वहाँ पर मैंने देखे थे, बहुत सारे कलर थे, तो मैंने उसकी कटिंग ला कर लगा ली थी। मेरे पास तो बहुत सारे कलर हो गए हैं। आप भी इसी तरह से अगर अपने पैसे बचाना चाहते हैं, ज़्यादा नहीं करना चाहते हैं, तो छोटी सी कटिंग लाइए और इस मौसम में इसका फ़ायदा उठाकर इसे लगा लीजिए, बहुत तेज़ी से ग्रो होगी।
खर्चा
और इसको लगाने का तरीका तो आपको मेरे चैनल पर मिल ही जाएगा। अगर फिर भी आप कहते हैं तो मैं इसको लगाने का तरीका आपको बता दूंगी कि किस तरह से इसे आप लगा सकते हैं।
इसके भी लगभग चार से पाँच कलर मेरे पास हैं। आपके पास कितने कलर हैं ये कमेंट करके बताइएगा। इसके बाद आप लगा सकते हैं पोर्चुला का। बहुत ज़्यादा तेज़ी से इस समय भरमार मात्रा में ये खिलता है। इसको कटिंग से कभी भी लगाया जा सकता है। पर्सलेन की तरह यह होता है, सुबह से लेकर शाम तक ये बराबर खिला रहता है। इसके बाद लगा सकते हैं आप सनफ्लावर। इसके आपको अभी नर्सरी में पौध मिल जाएगी, इसे आप बीज से लगा सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी आती है, आपको जो वैरायटी अच्छी लगती हो उसे आप अभी लगा सकते हैं। और एक ही प्लांट पर लगभग चार से पाँच फूल आपको देखने को मिल जाएंगे। ये बड़े साइज़ का सूरजमुखी है। इसी में फ्रेंड्स सीड्स भी बन जाते हैं, लेकिन सीड्स को बारिश के मौसम से बचा कर रखेंगे तो नेक्स्ट ईयर फिर से ग्रो कर लेंगे। अगला पौधा है कनेर का। इसे भी कटिंग के द्वारा लगा सकते हैं। इस समय इसकी आप कटिंग अच्छे से तैयार कर सकते हैं। बारिश के मौसम में ये खिलने शुरू हो जाते हैं। मैं अभी नर्सरी गई थी तो सत्तर सत्तर रुपए के ये प्लांट मुझे दिख रहे थे वहाँ पर। अगर आपको लेने हैं तो कानपुर नर्सरी से आप ये पौधे खरीद सकते हैं।
अगला
अगला पौधा है इफोर्बिया मिली का। बहुत तेज़ी से खिलता है, परमानेंट प्लांट है। जितनी ज़्यादा धूप में रखेंगे उतना ही इसमें आपको फूल देखने को मिलेगा। और बहुत ही कम पानी देना है, जैसे कि आप अडेनियम में देते हैं। इस मौसम में इसकी पौध बहुत सस्ती मिल जाएगी जो आप अपने घर में लगा सकते हैं। अगला पौधा आप लगा सकते हैं जेट्रोफा का, परमानेंट प्लांट है। नेक्स्ट प्लांट आप लगा सकते हैं अलमांडा का। इसमें दो से तीन कलर आपको मिल जाएंगे। सॉरी, मैंने अलमांडा बता दिया, ये मुसांडा है, अलमांडा दूसरा होता है। मेरे पास दोनों ही प्लांट हैं, लेकिन आप इसे अभी लगा सकते हैं, बहुत सुंदर लगता है। पत्तियां होती हैं लेकिन फूल की तरह अलग से चमकती हैं।
क्या फ्रेंड्स आपने ये सभी प्लांट लगा रखे हैं? ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है ट्रिकोमा का। ट्रिकोमा में बहुत सारी वैरायटी आती है और बहुत सारे कलर भी आते हैं, तो इसकी भी पौध आप लेकर अभी लगा सकते हैं। बीस से तीस रुपए की इनकी पौध आपको कानपुर नर्सरी में मिल जाएगी। वैसे मैं लखनऊ नर्सरी भी गई थी, वहाँ पर भी इसी रेट में थे। इसके अलावा आप लगा सकते हैं एक्जोरा। इसमें से तीनों कलर मेरे पास हैं, लेकिन येलो कलर मुझे नहीं मिल रहा है। इसमें वाइट, पिंक, रेड और येलो कलर आता है। येलो कलर बहुत ज़्यादा अभी वायरल हो रहा है, तो मुझे वो प्लांट नहीं मिल रहा है। किसी को कानपुर में दिखे तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं वहाँ से ले लूँगी।
और फ्रेंड्स
अगला पौधा है लिली का। ये इस समय बारिश के मौसम में भी खिल जाती है। वैसे इसका खिलने का समय मार्च से अप्रैल के बीच का है, लेकिन इसकी पौध यानी इसका बल्ब आप अभी लगा सकते हैं। इसे बीज द्वारा भी उगाया जाता है। अगला पौधा है गुलाब का। गुलाब के बारे में तो सभी जानते होंगे। इसकी कटिंग आप अभी लगा सकते हैं, पौधा लेकर आपको अभी लगा सकते हैं। इसके कहते हैं बीज भी होते हैं, लेकिन मैंने आज तक नहीं देखे। यह भी परमानेंट प्लांट है। एक बार आप ये पौधा अपने घर में लेके आएंगे तो ये पौधा बहुत ही कम ख़राब होता है। और फ्रेंड्स यह अगस्त से स्टार्ट हो जाता है बहुत तेज़ी से खिलना। वैसे कलियां तो अभी भी आने लगती हैं, लेकिन अगस्त से बहुत तेज़ी से खिलता है। अगला पौधा है सावनी का। ये भी बहुत अच्छा पौधा है। इसे गमले में ना लगाकर आप ज़मीन में लगाइए तो बहुत सारे गुच्छों में इसके फूल देखने को मिलेंगे। इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर भी आपको मिल जाएंगे। ये पौधा थोड़ा महंगा होता है लेकिन बहुत सुंदर होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे Permanent plant जिन्हें आप बारिश के मौसम में बहुत आसानी से लगा सकते हैं और ये अगस्त से बहुत तेज़ी से खिलना शुरू हो जाते हैं। कुछ तो बारिश के मौसम में ही बहुत तेज़ी से खिलते हैं। सारे ही Permanent plant हैं, इन्हें आप अभी नर्सरी से भी खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.